बेनेली कंपनी को तो आप लोग डेफिनेटली जानते होंगे और आप में से काफ़ी ऐसे लोग भी होंगे जिसने बेनेली को इंडियन मार्केट के अंदर ओन भी किया होगा। इवन बेनेली अपनी काफ़ी ज़्यादा बाइक जो है वो इंडियन मार्केट के अंदर अवेलेबल भी रखती है। स्पेशली अगर आप लोग इनकी बाइक लेने के लिए जाओगे तो आप लोगों को थोड़ी क्रूज़र बाइक्स और उसी के साथ साथ आप लोगों को देखने को मिलेगी एडवेंचर सीरीज़ की बाइक। बट अगर मैं ऐसा आपको कहूँ कि भाई आप लोगों को सबसे सस्ती सुपर बाइक अगर आप लोग कहो ना इनलाइन फोर सिलेंडर वाली आवाज़, वो कहीं ना कहीं इसी कंपनी की एक बाइक से आ सकती है। जी हाँ दोस्तों, बेनेली 600i को तो आप लोग डेफिनेटली जानते होंगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा मोस्टली ऑफ द लोग काफ़ी फ़ैन है उस बाइक के, जो कि काफ़ी खरीदना भी पसंद करते हैं। तो आज हम लोग देखने वाले हैं टॉप टेन क्रैशेज जो कि बेनेली की बाइक से हुए हुए हैं। इसके अंदर आपको बहुत सारी बाइक्स देखने को मिल जाएगी, लाइक बेनेली 600i हो गई, TNT 300 हो गई, 302R हो गई और उसी के साथ साथ 502 TRK भी हो गई। तो इन सारे के सारे क्रैशेस को हम लोग देखने वाले हैं और इन लोगों ने क्या-क्या गलतियां करी और किन गलतियों की वजह से इनके साथ ऐसा हुआ वो भी जानेंगे। तो अगर आप लोग भी ऐसी कोई गलती करते हैं तो आप डेफिनेटली बिल्कुल भी मत करें, वरना आप लोगों के लिए खामियाजा काफ़ी ज़्यादा भारी पड़ेगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बाकी अगर आपको किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर देना, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं जल्दी से जल्दी आप लोगों की वीडियो जो है वो प्रोवाइड करूँ। नंबर वन क्रैश, दिल्ली का ये क्रैश है जो कि 14 अगस्त 2017 में होता है। एक 24 साल का लड़का, एक बाइकर जो कि अपनी बाइक को काफ़ी बुरी तरीके से क्रैश कर देता है, वो भी हाई स्पीड में। होता क्या है, अगले दिन जो है वो 15 अगस्त रहता है और 14 अगस्त को जाकर के ये लोग 15 अगस्त की प्लानिंग करते हैं कि हम लोग राइड निकालेंगे, यहाँ यहाँ जाएंगे और वहाँ से वो लोग वापस आ रहे होते हैं। रात के टाइम में ये क्रैश होता है। होता क्या है, जो 24 साल का लड़का रहता है वो अपनी बेनेली को बहुत ही ज़्यादा ओवर स्पीडिंग करके चला रहा होता है, बट अचानक से एक बूढ़ा व्यक्ति जो कि रोड को क्रॉस करने लगता है और हड़बड़ी में भाई ये बंदा ब्रेकिंग करता है, बट ये बिल्कुल भी उसको बचा नहीं पाता। यहाँ पर जो है वो बूढ़े इंसान को हिट करता है, उसके बाद बाइक जो है वो पूरी तरीके से अनकंट्रोल हो जाती है और जाकर के कॉलेज की दीवार में हिट हो जाती है। इस एक्सीडेंट के अंदर भाई जो बंदा रहता है जो बाइक को चला रहा होता है उसकी ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है, हॉस्पिटल ले जाते ले जाते। और उसी के साथ साथ अगर आप लोग बाइक को देखोगे तो बाइक का भी यहाँ पर कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा बुरा हाल है। तो भाई अगर आप लोग भी थोड़ा सा मतलब जहाँ पर ज़्यादा पॉपुलेशन हो भाई वहाँ पर थोड़ा सा कम ही स्लो चला लिया करो, ज़्यादा बेटर रहेगा। और रात के टाइम में तो विजिबिलिटी वैसे भी कम रहती है, तो भाई वहाँ कहीं ना कहीं आप लोगों के साथ ऐसे हादसा होने के चांसेस जो हैं वो काफ़ी बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट नंबर टू, चंडीगढ़ का ये क्रैश है जो कि TNTR का होता है। बेसिकली गोल्डन कलर की ये बाइक रहती है। संडे का दिन रहता है, बाइकर जो है वो अपना ग्रुप में भाई राइड कर रहे होते हैं। और यहाँ पर होता क्या है, देखो भाई इंडियन हाईवे ऐसे हैं ना कि यहाँ पर भाई आप लोगों को कुत्ता, बिल्ली, भैंस, बकरा, बकरी सब कुछ मिल सकता है भाई। मतलब अनएक्सपेक्टेड है, कभी भी आप एक्सपेक्टेशन नहीं कर सकते इंडियन रोड से कि आपका कभी एक्सीडेंट नहीं होगा। ऐसी वैसी वजहों से हो जाएगा कि आप खुद भी नहीं सोच सकते। यहाँ पर होता क्या है, जो ये बंदा है जो अपनी बाइक को लेकर के लगभग 150 की स्पीड से जा रहा होता है और अचानक से भाई बीच में एक ब्रेकर आ जाता है जो कि इसको विजिबल नहीं होता। बाइक वहाँ से उछलती है और सीधा जाकर के एक डिवाइडर के अंदर हिट हो जाती है। खैर यहाँ पर किस्मत अच्छी रहती है बंदे की भाई, क्योंकि बंदा जो है वो पलट करके गिर जाता है, जिसकी वजह से उसको ज़्यादा चोट नहीं आती और हेलमेट और बाकी सारे गियर्स तो उसने पहन ही रखे होते हैं। यहाँ पर अगर आप लोग बाइक को देखोगे तो फ्रंट से अच्छा खासा डैमेज जो है इस बाइक के अंदर आ गया है। बाकी यहाँ पर जितने भी आसपास के राइडर रहते हैं फटाफट से यहाँ से जो बाइक रहती है भाई उसको एक टेम्पो में डालते हैं और वहाँ से भेज देते हैं। नंबर थ्री, मुंबई का एक क्रैश है जो कि Benelli TRK 502X के साथ होता है। बेसिकली एक एडवेंचर सीरीज की बाइक है। अगर आप लोगों में से किसी ने ओन करी है तो आप मुझे ज़रूर बताना और ये बाइक कैसी है वो भी मुझे बताना।
यहाँ पे भी होता क्या है, एक संडे राइड पे भाई ये सारे के सारे बंदे निकलते हैं और यहाँ पर तीन से चार लोग जो रहते हैं ग्रुप में रहते हैं। बट यहाँ पर होता क्या है, एक कर्व पे जो ये बंदा अपनी बाइक को मोड़ रहा होता है, बट यहाँ पर क्या होता है कि उसकी बाइक का एबीएस शायद ऑफ हो जाता है, जिसकी वजह से बाइक जो है वो स्किड करके सामने से आने वाली नेक्सॉन के अंदर हिट कर देती है। यहाँ पर आप लोग इस बाइक के वो वाइजर वाइजर देख सकते हो, काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो गया है। और यहाँ पर जो दूसरा बंदा रहता है उसको मतलब किसी को भी चोट नहीं आती, बट उनकी गाड़ी में जो थोड़ा बहुत नुकसान जो है वो हो जाता है। बट इसने राइडिंग गियर्स और बाकी सारी चीज़ें पहनी रहती हैं, जिससे ये बिल्कुल ही सेफ रहता है। नेक्स्ट नंबर फोर, ये एक्सीडेंट होता है बेनेली 600i का। ब्लैक कलर की बाइक रहती है, मुंबई अहमदाबाद हाईवे पे ये एक्सीडेंट होता है। एक राइडर जो कि अपनी बेनेली 600 को लेकर के काफ़ी ज़्यादा तेज़ भगा रहा होता है भाई हाईवे पे, और एकदम से वो अपना कंट्रोल जो है वो खो देता है। यहाँ पर जैसे ही वो अपना कंट्रोल खोता है वो काफ़ी बुरी तरीके से बाइक से गिर जाता है और बाइक जो है वो काफ़ी दूर तक घसीटती हुई जाकर के डिवाइडर के अंदर हिट होती है। और स्पीड का अंदाज़ा आप लोग ऐसे लगा सकते हो कि भाई इसकी बाइक का ना फ्रंट में देखो अलॉय व्हील्स पूरी तरीके से जा चुका है, टायर, फ्यूल टैंक, मतलब ऑलमोस्ट सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो गई हैं। इवन हेडलाइट भी इस बाइक की जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो जाती है। खैर यहाँ पर किस्मत इस बंदे की काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है कि इसने प्रॉपर मतलब full riding jacket, gloves, pant, boot सब कुछ पहना होता है, जिसकी वजह से इसकी जान बच जाती है। और जैसा मैंने आप लोगों को ऑलमोस्ट काफ़ी वीडियोज़ में बताया कि अगर आप ऐसे नॉर्मली चलते चलते लीन करते हुए गिर गए और आप स्लाइड करते हुए जा रहे हो तो एक बार को आपके चांसेस है बचने के, बट अगर आप किसी चीज़ से कोलाइड करते हो या फिर कोई चीज़ आपको हिट करती है तो वहाँ पर कहीं ना कहीं काफ़ी कम चांसेस रहते हैं। बट आप हमेशा राइडिंग गियर्स पहन के ही चलो, वो जो है कि आप लोगों के लिए ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। बाकी यहाँ पर आप लोग बाइक को देख ही सकते हो, बाइक का जो है वो काफ़ी ज़्यादा अंचर पंचर ढीला हो गया है। नेक्स्ट नंबर फाइव, मुंबई का ही एक्सीडेंट है जो कि 10 अक्टूबर 2017 में होता है। बेसिकली ये बेनेली की 302R जो कि फेयर वाली मशीन आती है वो रहती है। एक राइडर जो कि इस बाइक को लेकर के जा रहा होता है, एक जगह रोड जो रहती है वो थोड़ी सी गीली रहती है और वहाँ पर बाइक जो है वो स्किड कर जाती है। यहाँ पर आप लोगों को देख सकते हो बाइक के अंदर बहुत ज़्यादा डैमेज नहीं है, हल्का फुल्का डैमेज जो है वो आप लोगों को राइट साइड में देखने को मिल रहा होगा। जो राइडर रहता है वो भी बिल्कुल सेफ रहता है क्योंकि उसने जैकेट और बाकी सारी चीज़ें पहन रखी होती है। बट यहाँ पर बाइक के अंदर आप लोगों को हल्का फुल्का डैमेज देखने को मिल रहा होगा, लाइक ब्रेक लीवर टूट गया है, फेयरिंग जो है वो हल्की फुल्की डैमेज जो है वो हो जाती है। Next number six, Benelli six hundred का ये क्रैश होता है जो कि व्हाइट कलर की रहती है। राइडर बॉय शाह नाम के चैनल पे जो है आप लोगों को वीडियो जाकर के देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर होता क्या है, सारे के सारे बंदे जो अपना ग्रुप बना करके आराम से नॉर्मली राइड कर रहे होते हैं, ये बंदा भी बहुत ज़्यादा तेज़ी में नहीं रहता, बट एक कर्व पे होता क्या है कि ये जैसी थोड़ा सा लीन करने की कोशिश करता है ना भाई, इससे बाइक कंट्रोल नहीं होती या क्या होता है पता नहीं, ये एकदम से कंट्रोल खो देता है और इसकी बाइक जो रहती है वो नॉन एबीएस रहती है। यहाँ पर वो ब्रेक तो दबा देता है, बट ब्रेक दबाने से होता क्या है कि जो उसका टायर है वो पूरा लॉक हो जाता है और बाइक जो है सीधी चाहती चली जाती है और वो हिट होती है एक पत्थर से और काफ़ी बुरी तरीके से दो से तीन बार पलटी मारती है। यहाँ पर जो बंदा रहता है उसने प्रॉपर गियर्स और बाकी सारी चीज़ें पहनी होती है जिससे उसको ज़्यादा चोट नहीं आती, हल्की फुल्की माइनर सी चोट आती है। बट यहाँ पर अगर आप लोग बाइक को देखोगे ना तो वो काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो जाती है, like tank, handle, headlight, engine cover, सारी की सारी चीज़ें जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो जाती हैं। अब देखो यहीं पर अगर एबीएस रहता ना तो वो कहीं ना कहीं एक अच्छा काम करता, because इस बाइक का जो ब्रेक है ना भाई वो टायर जो है लॉक नहीं होता, हल्का हल्का धीरे धीरे जाता, तो मे भी हो सकता है कि इसके बचने के चांसेस जो है वो कहीं ना कहीं बढ़ जाते। नेक्स्ट नंबर सेवन, शिमला का ये क्रैश है जहाँ पर एक TRK five zero two जो कि हादसे का शिकार हो जाती है। नॉर्मली भाई आप लोगों को मालूम है कि जब भी आप लोग एक हिली एरिया में जाओगे तो आप लोगों को कर्व तो दबा करके मिलेंगे और हिमाचल प्रदेश के रोड ना भाई एक नंबर है। कोई भी राइडर ना भाई वहाँ पर अपने आप को रोक नहीं सकता अगर वो लीन करने में बेहतरीन है या फिर उसके पास ऐसी बाइक्स हैं। इवन मैं भी काफ़ी बार वहाँ पर गया हूँ और भाई बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। यहाँ पर भी यही चीज़ होती है जो ये टी आर के वाला बंदा है, ये बंदा जो है कुछ खास ज़्यादा लीन वीन नहीं कर रहा होता, बट वहाँ पर क्या है ना कि देखो पहाड़ों में ना कंस्ट्रक्शन का काम चलता ही रहता है, कभी ना कभी कहीं बजरी पड़ी रहती है, कहीं कुछ पड़े रहता है। तो यहाँ पर भी क्या होता है छोटे छोटे पत्थर जो है वो यहाँ पर रोड पर पड़े रहते हैं। जैसे ही अपनी बाइक लेकर के आता है, बाइक जो स्लिप हो जाती है और जाकर के डिवाइडर के ऊपर चढ़ जाती है। खैर इस बंदे की बाइक में कुछ खास नुकसान नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ फेंडर और वाइजर जो है वो हल्का फुल्का टूट जाता है, बाकी ये बंदा बिल्कुल ही सेफ रहता है। Next number eight, West Bengal का ये क्रैश है जो कि बारह दिसंबर 2022 में होता है। Basically T N T twenty five जो रहती है वो ये रहती है नेकेड वाली जो बेनेली आप लोगों की आती है। होता क्या है, ये बंदा भाई पहले ही अपने ब्लॉग में बोलता है कि जो बेनेली ये चला रहे हैं ना, सस्पेंशन में कोई प्रॉब्लम रहती है, मतलब एक सस्पेंशन जो है वो थोड़ा ज़्यादा उठा होता है, एक सस्पेंशन जो है वो ज़्यादा नीचे रहता है। तो भाई आप लोग खुद ही समझ सकते हो जब ऐसे अनइवन रहेगा तो कहीं ना कहीं आप लोगों के साथ कुछ ना कुछ दिक्कत तो चलेगी ही। और यहाँ पर होता क्या है, ये नॉर्मली बिल्कुल अपने सीधे रास्ते में जा रहा होता है अराउंड 120 के आसपास में, 110 के आसपास में, बट बीच रोड में ना एक पुलिया से आती है जहाँ पे थोड़ा सा उठाव रहता है और जैसी ही इसकी गाड़ी उसके ऊपर चढ़ती है ना, बाइक जो है वो नीचे आते ही पूरी तरीके से अनबैलेंस हो जाती है और काफ़ी दूर तक घसीटती हुई जाती है अनकंट्रोल होकर के। खैर यहाँ पर ये बंदा जो रहता है वो बिल्कुल ही सेफ रहता है, इसको कुछ भी नहीं होता, बट बाइक को यहाँ पर अगर आप देखोगे तो काफ़ी बुरी तरीके से कहीं ना कहीं बाइक जो है वो डैमेज हो गई है, अच्छा खासा नुकसान जो है इस बाइक के अंदर आ गया है। Next number nine, K M P highway पे ये क्रैश होता है। अब भाई देखो ये चीज़ तो आप लोगों ने भी कभी ना कभी फेस करी होगी या फिर मैंने भी काफ़ी बार फेस कर रखी है। अचानक से कुत्ता आ जाए, बिल्ली आ जाए, ये तो नॉर्मल है इंडियन रोड्स पे, इस पर तो हम कुछ कभी कर ही नहीं सकते, चाहे फिर वो यमुना एक्सप्रेस हो या फिर कोई सा भी एक्सप्रेस हो, मतलब नॉर्मली कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ कुत्ता, गाय, बिल्ली आ ही जाती है। यहाँ पर भी यही होता है, बंदा जो है नॉर्मली हाईवे पे जा रहा होता है, क्रूज कर रहा होता है सौ एक सौ बीस पे, और अचानक से कुत्ता जो है उसके सामने आ जाता है, उसको बचाने के चक्कर में बाइक ब्रेक करता है, बट बाइक जो है वो स्किड कर जाती है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो भी एक्सीडेंट होता है, इस बंदे ने कुछ भी नहीं पहना होता, मतलब सिर्फ और सिर्फ एक हेलमेट के अलावा। तो यहाँ पर अगर आप लोग उसके हाथ पैर को देखोगे तो कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा इंजरीज जो है वो आ गई है, इसके पैर में नोट आके आते हैं। जो कुत्ता रहता है भाई वो तो बच जाता है और ये बंदा भी बिल्कुल सेफ रहता है, बट नेक्स्ट टाइम से शायद ये याद रखिएगा कि भाई मेरे को पूरी के प्रॉपर ग्लव्स और बाकी सारी चीज़ें पहन के ही रहना चाहिए। बाइक जो है वो हल्की फुल्की डैमेज जो है वो हो जाती है। Next last number ten, Mumbai का ये क्रैश है जो कि एक रेड कलर की बेनेली के साथ होता है। बेसिकली जो बाइकर रहता है वो भाई बिल्कुल ही नॉर्मली अपना नॉर्मली अपना एंजॉय करते हुए राइड को जा रहा होता है, लोगों के रिएक्शन ले रहा होता है। और यहाँ पर होता है क्या, एक फ्लाईओवर पर जैसे ही वो चढ़ता है तो थोड़ा सा बाइक को स्पीड करने की कोशिश करता है, बट फ्लाईओवर पे ही एक कर्व रहता है जहाँ पर वो बाइक को जैसे ही लीन करने की कोशिश करता है, बाइक जो है वो लीन नहीं होती, अनकंट्रोल हो जाती है, ब्रेक नहीं लगता, पता नहीं, बाइक जो है वो आकर के हिट हो जाती है भाई डिवाइडर से, और डिवाइडर से हिट होने के बाद वो जाकर के खंभे में टकरा जाती है। यहाँ पर आप लोग बाइक को देखोगे तो बाइक में अच्छा खासा डैमेज जो है वो आप लोगों को फ्रंट से देखने को मिल रहा होगा। खैर यहाँ पर जो बंदा रहता है वो बिल्कुल ही सेफ रहता है, उसे कुछ भी नहीं होता, कुछ भी इंजरीज जो है वो नहीं आती है, बट यहाँ पर बाइक जो है वो कहीं ना कहीं डैमेज हो जाती है। तो यही था आज का वीडियो, I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। बाकी अगर आपको हायाबुसा के क्रैशेस देखने हैं पार्ट टू तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता देना, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आप लोगों के लिए फटाफट से वीडियो लेकर के आऊँ। तो मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में।